नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल Knowledge Study Lalit में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Lest और Should के बारे में। एग्जाम में कई बार एरर इनसे पूछा जाता है और स्टूडेंट इनके प्रयोग में गलती करते हैं। तो दोस्तों आज हम आपको एक ऐसा Formula बताएंगे जिससे आप Lest और Should के प्रयोग में गलती करने से बच सकते हैं और एरर को अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं वो क्या डेफिनेशन है, क्या Formula है। दोस्तों देखिए, Lest और Should इसका मतलब होता है ताकि ना, ऐसा ना हो। और इसकी जो डेफिनेशन है, this conjunction is used in those sentences in which a warning is extended to a person and a suggestion is also advanced to know the consequence of not paying attention to that warning. दोस्तों कहने का मतलब ये है, Lest और Should conjunction का प्रयोग उन Sentences में किया जाता है जहाँ पर किसी पर्सन को वार्निंग दी जाती है, चेतावनी दी जाती है और उसका जो परिणाम है वो निगेटिव सेंस में आता है। इस चीज़ को आप में ने ध्यान में रखना है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, the use of this conjunction is any sentence conveys a negative sense. दोस्तों कहने का मतलब ये है, जहाँ पर भी Lest और Should का प्रयोग होगा तो वहाँ पर उसका जो मीन्स है सेंटेंस का वो निगेटिव सेंस में निकल के आता है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। As such no should not be used in that sentence. तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि Lest और Should के जो सेंटेंस होते हैं उसमें कभी भी नो और नॉट का प्रयोग नहीं किया जाता है। इस चीज़ को आप नोट कर लीजिए, एग्जाम में आपको दे देंगे और उसमें नोट लगा देंगे, इस टाइप से एरर आती है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Work hard lest you may not fail. दोस्तों ये सेंटेंस है, ये, ये देखिए, ये मे, ये यहाँ पर इसका प्रयोग नहीं होगा, ये गलत है। Don't say इस तरह से आपको नहीं बोलना है। इसका जो सही फॉर्म है वो देखते हैं, work hard lest you should fail, ये, ये करेक्ट है। इसका जो मीन्स है, कठिन परिश्रम करो ताकि तुम असफल ना हो, ये इसका मीन्स निकलता है। ये यहाँ पर देखिए आप चेतावनी दी गई है, वर्क हार्ड, और इसका जो कॉन्सिक्वेंस, जो परिणाम है वो फेल होने का आ रहा है। ऐसे आप पहचान सकते हैं सेंटेंस को कि ये Lest और Should का प्रयोग होगा या नहीं होगा। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर कभी-कभी ये लोग क्या करते हैं, एग्जाम में यहाँ पर नॉट का प्रयोग कर देते हैं, मे के बाद नॉट लगा देंगे, ये यहाँ पर लगा भी है, तो इसका नॉट का भी प्रयोग इसमें नहीं होता, इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। और देखते हैं, in the above sentence the warning to the person work hard. तो यहाँ पर जो वार्निंग दी गई है ये आपको पता है वर्क हार्ड की दी गई है। And the consequence that if he doesn't pay attention to that warning there is a possibility of his being unsuccessful. तो दोस्तों ये जो वार्निंग दी गई है इसके बाद पूरी संभावना है उसके असफल होने की, तो इससे आप पहचान सकते हैं ईजिली। और देखते हैं, Generally people use may in place of should, it is blunder. दोस्तों सामान्यतः लोग जो हैं वो मे का इस्तेमाल कर लेते हैं इसमें, वो बिल्कुल गलत है, आपको इसमें मे का इस्तेमाल नहीं करना है। If we do so, यदि हम ऐसा करते हैं, the spirit of the sentence will be lost. तो जो सेंटेंस का जो भाव है, जो सेंटेंस की आत्मा होती है, वो नष्ट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आपको इसमें जो है मे या किसी भी मॉडल का प्रयोग नहीं करना है, इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। इसका दोस्तों ये Formula देखते हैं, warning plus lest plus person plus should plus consequence. इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं, रन विथ केयरफुली, सावधानी से दौड़ें या सावधानी से दौड़ो, Lest you should fall, कहीं तुम गिर ना जाओ। तो दोस्तों इसमें आप देखते हैं ये वार्निंग रन विथ केयरफुली, ये वार्निंग दी हुई है। Formula के अकॉर्डिंग देखेंगे, ये यहाँ पर वार्निंग दी हुई है, इसके बाद ये Lest आया, उसके बाद ये पर्सन आया, इसके बाद ये Should आया, इसके बाद ये कॉन्सिक्वेंस जो गिरने का परिणाम है। तो दोस्तों ये इसकी करेक्ट डेफिनेशन है, आप इसे नोट कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो वास्तव में अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इसको अपने फ्रेंड को जल्दी से शेयर कर दीजिए।